तो बच्चों, अब बढ़ते हैं सेकेंड टॉपिक की ओर। हमारा सेकेंड टॉपिक है vector product of two vectors. तो बच्चों, इस टॉपिक के हमारे लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं। हम vector product की डेफिनेशन पढ़ेंगे, फिर उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानेंगे और यह भी जानेंगे कि उनके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स हम कैसे डिराइव करें। हमारा पहला कंसेप्ट वीडियो vector product की डेफिनेशन पर आधारित है। मान लीजिए हमारे पास दो वेक्टर्स हैं, आपकी स्क्रीन पर वेक्टर ए और वेक्टर बी। तो इनके vector product को हम किस प्रकार लिखें? इनके vector product को हम ए क्रॉस बी इस तरीके से लिखते हैं। अब ये क्रॉस साइन, ये क्रॉस साइन इस बात का प्रतीक है कि जो हमारा प्रोडक्ट निकल के आ रहा है वेक्टर मल्टीप्लिकेशन से, वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। बच्चों, याद करिए कि आपने इससे पहले एक और वेक्टर मल्टीप्लिकेशन सीख रखा है, जिसे हम डॉट मल्टीप्लिकेशन या डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं। दो वेक्टर्स के डॉट मल्टीप्लिकेशन से आपको एक स्केलर क्वांटिटी मिलती है, जबकि दो वेक्टर्स के क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से आपको वेक्टर क्वांटिटी मिलती है। अब यदि इनके बीच का एंगल थीटा हो तो हम ए क्रॉस बी को modulus A multiplied by modulus B multiplied by sine theta multiplied by n cap के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। इस इक्वेशन में लिखे हर एक वेरिएबल का एक महत्व है। मॉड ए रिप्रेजेंट करता है वेक्टर ए के मैग्नीट्यूड को, मॉड बी रिप्रेजेंट करता है वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड को। साइन थीटा बेसिकली ए और बी के बीच के एंगल का साइन रेशियो है, जबकि यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बच्चों एन कैप होता है। एन कैप एक यूनिट वेक्टर है, चूँकि कैप नोटेशन है तो आपको पता है ये एक यूनिट वेक्टर होगा। अब एन कैप वो यूनिट वेक्टर है जो ए क्रॉस बी यानी कि इनका जो नया vector product है उसकी दिशा निर्धारित करता है। अब अगर हमें यह जानना हो कि एन कैप की दिशा क्या होगी, अब एन कैप की डायरेक्शन देखें हम। एन कैप जैसा कि मैंने बताया ए क्रॉस बी जो नई वेक्टर क्वांटिटी है उसकी डायरेक्शन निर्धारित करता है। थीटा एंगल, थीटा एंगल हमेशा 0 से 180 डिग्री के बीच ही होगा।
एक और ख़ास बात बच्चों, हमेशा दो वेक्टर वेक्टर ए और वेक्टर बी जिस भी प्लेन में होंगे एन कैप एन कैप जी हाँ वो यूनिट वेक्टर जो ए क्रॉस बी के अलोंग है एन कैप हमेशा ए और बी को कंटेन करने वाले प्लेन के परपेंडिकुलर होगा बच्चों। यानी कि हम यह कह सकते हैं कि ए और बी वेक्टर के क्रॉस प्रोडक्ट से जो नया वेक्टर हमें मिलता है, वो हमेशा ए और बी के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होगा। तो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया, वेक्टर ए और वेक्टर बी के क्रॉस प्रोडक्ट हमेशा उनको कंटेन करने वाले प्लेन के परपेंडिकुलर होंगे। जैसा कि चित्र में आप देख सकते हैं, रेड कलर और येलो कलर के दोनों वेक्टर्स ए और बी के क्रॉस प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। बट अब इनकी एग्जैक्ट डायरेक्शन यानी कि एग्जैक्ट दिशा जानने के लिए हमें एक नियम का प्रयोग करना होगा। ये है राइट हैंड थंब रूल। तो बच्चों, ए और बी दो कोप्लेनर वेक्टर्स हैं। अब चूँकि हमने ए क्रॉस बी लिखा हुआ है तो ए पहला वेक्टर है। हमें क्या करना होगा? हमें अपने राइट हैंड की फिंगर्स को वेक्टर ए के अक्रॉस रखना होगा और बी की तरफ़ फोल्ड करना होगा। ऐसा करने पे हमारा थंब यानी अंगूठा जिस दिशा की ओर पॉइंट करे, वही हमारे वेक्टर की डायरेक्शन होगी। अब अगर मैं ए क्रॉस बी करूँ तो मेरा थंब ऊपर की डायरेक्शन में पॉइंट आउट करेगा। और अगर मैं बी क्रॉस ए करूँ तो नियम के अनुसार मुझे अपनी राइट हैंड की फिंगर्स बी पर रखनी होंगी और उन्हें ए की तरफ़ मुझे मोड़ना होगा। ऐसा करने पर बच्चों, मेरा थंब डाउनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंट आउट करता है। यानी कि मुझे जस्ट अपोजिट वेक्टर मिलेगा, जो कि मुझे ए क्रॉस बी के केस में मिल रहा था। तो उससे हम ये रिलेशनशिप भी इस्टेब्लिश कर सकते हैं कि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए इन दोनों ही वेक्टर्स की डायरेक्शन जस्ट ऑपोजिट होगी। तो ये रिलेशनशिप निकल कर आता है बच्चों A cross B is equal to minus of negative of B cross A. बच्चों, vector product का सिग्निफिकेंस क्या है? अगर आप मुझसे पूछेंगे कि सर इसका प्रैक्टिकल मीनिंग क्या है, तो मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने एक पैरेललोग्राम बनाया है जिसकी एडजेसेंट साइड्स वेक्टर ए और वेक्टर बी से रिप्रेजेंट हो रही हैं। तो अगर मैं ए क्रॉस बी के मैग्नीट्यूड को देखूँ, जो कि A dot B dot sine theta के बराबर होगा। तो बच्चों, ध्यान देने वाली बात यह है कि वेक्टर ए और वेक्टर बी का क्रॉस प्रोडक्ट का जो मैग्नीट्यूड है, वो हमारे इस पैरेललोग्राम के एरिया के बराबर आ रहा है। यही हमारे vector product का एक प्रैक्टिकल उदाहरण है, एक सिग्निफिकेंस है। अब आपके लिए मैं एक सवाल देता हूँ। सोचो कि ए और बी के कॉमन पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से अगर मैं एक और परपेंडिकुलर वेक्टर डाल दूँ तो इन तीनों ही वेक्टर्स के vector product का फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या होगा? ये आप थोड़ा घर जाकर ब्रेनस्टॉर्मिंग करिए और मुझे बताइएगा। तो कंसेप्ट टेस्ट के लिए तैयार हो जाइए बच्चों। Magnitude of vector A and B are respectively 3 and 6 and angle between A and B is 30 degree. Find the magnitude of vector A cross B. यहाँ पर इस प्रश्न में आपको वेक्टर ए और वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड दिए हुए हैं, उनके बीच का एंगल भी आपको 30 डिग्री दिया हुआ है। तो बच्चों, आपको इनके क्रॉस प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है। तो बच्चों, इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। चूँकि ये बहुत ही फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में ही दी हुई है, आपको बस इसमें फार्मूला लगाना है। तो इस तरीके से हमारा आंसर नाइन आता है।